नमस्ते विद्यार्थियों, स्वागत है आप सभी का general Knowledge Study Classes पर। विद्यार्थियों, आज हम OutputDivices के विषय में अध्ययन करेंगे, जिसके अंतर्गत हम महत्वपूर्ण output device monitor, printer, plotter, speaker तथा प्रोजेक्टर के विषय में महत्वपूर्ण तथ्यों को अध्ययन करेंगे। तो देखते हैं आज की क्लास।
हम सबसे पहले समझ लेते हैं कि आउटपुट डिवाइस क्या होती हैं। तो आउटपुट डिवाइस ऐसी सभी Electo-Mechnical Divices होती हैं, यानी कि विद्युत यांत्रिक युक्तियां होती हैं जो कंप्यूटर में रिजल्ट को प्रदर्शित करती हैं, अर्थात जो रिजल्ट को प्रदर्शित करने का कार्य करती हैं कंप्यूटर में, उन्हें ही हम आउटपुट डिवाइस कहते हैं। तो आउटपुट डिवाइस के अंतर्गत जो है मॉनिटर, प्रिंटर, प्लॉटर, स्पीकर तथा प्रोजेक्टर आदि जो हैं वह OutputDivices के एग्जाम्पल हैं जो रिजल्ट को प्रदर्शित करने का कार्य करती हैं। सबसे पहले हम देखते हैं मॉनिटर के बारे में कि मॉनिटर क्या होता है। तो मॉनिटर जो है वह एक आउटपुट डिवाइस है जो कंप्यूटर में इनपुट किए गए डेटा को कंप्यूटर स्क्रीन पर दिखाता है। मॉनिटर को विजुअल डिस्प्ले यूनिट यानी कि वीडीयू भी कहा जाता है, जिसका फुल फॉर्म आपको याद रखना है विजुअल डिस्प्ले यूनिट, क्योंकि यह जानकारी को स्क्रीन पर प्रदर्शित करता है यानी कि डिस्प्ले करने का कार्य करता है, इसीलिए हम इसे विजुअल डिस्प्ले यूनिट भी कहते हैं। आगे देखते हैं तो मॉनिटर जो है वह सीपीयू से जुड़ा हुआ रहता है। जब यूजर या उपयोगकर्ता कीबोर्ड या माउस के द्वारा डेटा को इनपुट करता है तो कंप्यूटर आउटपुट डिवाइस मॉनिटर में उस परिणाम को प्रदर्शित करता है या दिखाता है जिस समय कंप्यूटर में कार्य किया जाता है। तो मॉनिटर जो होता है वह सीपीयू से कनेक्टेड होता है, यानी कि सीपीयू से जुड़ा होता है, क्योंकि जब भी हमें कोई डेटा या कोई भी जानकारी को सर्च करना होता है तो सबसे पहले हम इनपुट डिवाइस कीबोर्ड या माउस के माध्यम से उसे एंटर कराते हैं। उसके बाद वह प्रोसेस होता है, तो प्रोसेसिंग का कार्य जो है सीपीयू के माध्यम से किया जाता है और उसके बाद वह सर्च किया हुआ डाटा या इंफॉर्मेशन जो है वह हमें स्क्रीन यानी मॉनिटर पर प्रदर्शित होता है। तो आउटपुट डिवाइस के अंतर्गत जो मॉनिटर होता है उसका कार्य जो है परिणाम को प्रदर्शित करना होता है। नेक्स्ट हम देखते हैं मॉनिटर जो है यूजर या उपयोगकर्ता को संपूर्ण जानकारी इमेज, वीडियो या टेक्स्ट के रूप में दिखाता है। तो यह भी आपको ध्यान रखना है, जो हम सर्च करते हैं वह हमें वीडियो या इमेज या टेक्स्ट के रूप में प्रदर्शित होता है। तो यह कार्य भी मॉनिटर के माध्यम से ही किया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं मॉनिटर के प्रकार की मॉनिटर के कितने प्रकार होते हैं। तो मॉनिटर अनेक प्रकार के होते हैं, जिसमें मुख्य रूप से है CRT monitor, flat screen monitor, plasma monitor, LCD monitor, LED monitor और ओएलईडी मॉनिटर। आगे हम देख लेते हैं इन मॉनिटर के फुल फॉर्म के बारे में, क्योंकि फुल फॉर्म से लेकर परीक्षाओं में प्रश्न पूछे जाते हैं। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है। आपको केवल इनकी फुल फॉर्म ही याद करनी है, जिसमें हम सबसे पहले देखते हैं एलईडी मॉनिटर। तो इसका फुल फॉर्म है लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। नेक्स्ट आता है टीएफटी मॉनिटर, तो इसका फुल फॉर्म है थिन फिल्म ट्रांजिस्टर। नेक्स्ट आता है एलईडी मॉनिटर, तो इसका फुल फॉर्म है लाइट एमिटिंग डायोड। नेक्स्ट आता है एमोल्ड मॉनिटर, तो इसका फुल फॉर्म है active matrix organic light emitting diode. Next आता है ओएलईडी मॉनिटर, तो इसका फुल फॉर्म है organic light emitting diode. Next आता है सीआरटी मॉनिटर, इसका फुल फॉर्म है कैथोड रे ट्यूब। तो आपको इनके फुल फॉर्म को ध्यान रखना है।
आगे हम देख लेते हैं मॉनिटर से जुड़ी हुई शब्दावली के बारे में, जो कि परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिसमें सबसे पहला आता है पिक्सल। तो इमेज की सबसे छोटी इकाई पिक्सल कहलाती है, तो आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट आता है रिफ्रेश दर। तो रिफ्रेश दर जो है वह एक मॉनिटर एक सेकेंड में कितनी बार सूचनाओं को रिफ्रेश करता है उसे ही रिफ्रेश दर कहा जाता है। तो इसे हर्ट्ज में मापा जाता है। तो आपको रिफ्रेश दर से दो बातें याद रखनी है कि रिफ्रेश दर जो है एक मॉनिटर एक सेकेंड में कितनी बार सूचना को रिफ्रेश करता है उसे ही रिफ्रेश दर कहा जाता है और इसे हर्ट्ज में मापा जाता है। रिफ्रेश दर के बढ़ने से कंप्यूटर की मॉनिटर की गुणवत्ता भी बढ़ती है, यह भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट आता है रिस्पॉन्स टाइम। तो किसी पिक्सल के द्वारा एक रंग को बदलकर दूसरा रंग प्रदर्शित करने में लगा समय रिस्पॉन्स टाइम कहलाता है। आगे हम देख लेते हैं डॉट पिच। तो डॉट पिच जो है वह दो पिक्सल के बीच की दूरी को कहते हैं। तो दूरी है यहाँ पर ऐड कर लेना आप लोग। तो दो पिक्सलों के बीच की दूरी को क्या कहते हैं, डॉट पिच कहते हैं। डॉट पिच को मिलीमीटर में मापा जाता है।
नेक्स्ट आउटपुट डिवाइस है प्लॉटर। तो प्लॉटर एक आउटपुट डिवाइस है जो लगभग प्रिंटर की ही तरह होता है। इसका प्रयोग वेक्टर ग्राफिक्स के लिए तथा ग्राफिकल आउटपुट को कागज पर प्रिंट करने के लिए किया जाता है। तो प्लॉटर जो है वह कंप्यूटर हार्डवेयर के अंतर्गत आने वाली एक आउटपुट डिवाइस है जो लगभग प्रिंटर की ही तरह होती है। तो जैसा कि हमने प्रीवियस क्लास में अध्ययन किया था कि प्रिंटर का प्रयोग कंप्यूटर से प्राप्त डेटा और इंफॉर्मेशन को कागज पर प्रिंट करने के लिए किया जाता है, उसी प्रकार जो प्लॉटर है उसका उपयोग वेक्टर ग्राफिक्स के लिए तथा ग्राफिकल आउटपुट को कागज पर प्रिंट करने के लिए किया जाता है। तो वेक्टर ग्राफिक्स क्या होती है? तो वेक्टर ग्राफिक ऐसी इमेज होती हैं जिसे बनाने के लिए मैथमेटिकल ऑब्जेक्ट जैसे पॉइंट्स, लाइन, शेप्स, कर्व आदि का प्रयोग किया जाता है और इन्हीं वेक्टर ग्राफिक्स के लिए प्लॉटर का उपयोग किया जाता है। तो वेक्टर ग्राफिक में ऐसी इमेज होती हैं जिन्हें बनाने के लिए गणितीय आकृतियां यानी कि मैथमेटिकल ऑब्जेक्ट का प्रयोग किया जाता है। अगला पॉइंट है, यह इमेज या पैटर्न को प्रिंट करने के लिए इसमें इंक पेन का प्रयोग किया जाता है। अर्थात जो प्लॉटर होता है उसमें इमेज या पैटर्न को प्रिंट करने के लिए इंक पेन का प्रयोग किया जाता है। आगे हम देखते हैं प्लॉटर के उपयोग। तो प्लॉटर का उपयोग जो है वह बड़े आकार के कागज एवं इमेज यानी लार्ज स्केल पेपर प्रिंटिंग के लिए किया जाता है, जिसमें इंजीनियरिंग ड्राइंग, आर्किटेक्चरल डिजाइन जैसे भवन आदि के जो डिजाइन बनाए जाते हैं उनकी प्रिंटिंग के लिए प्लॉटर का उपयोग किया जाता है। दूसरा आता है, इसका उपयोग ग्राफिकल आउटपुट को कागज पर प्रिंट करने के लिए किया जाता है, जिसके अंतर्गत रेखाचित्र, मानचित्र, बड़े-बड़े graph, poster, banner, business chart आदि जो हैं इनकी प्रिंटिंग के लिए प्लॉटर का उपयोग किया जाता है। आई होप आपको समझ में आया होगा कि प्रिंटर का उपयोग जो है वह छोटी-मोटी प्रिंटिंग यानी कि नॉर्मल साइज की प्रिंटिंग के लिए किया जाता है, जबकि लार्ज स्केल पेपर प्रिंटिंग के लिए प्लॉटर का उपयोग किया जाता है। तो प्लॉटर का उपयोग जो है वह अच्छी रेजोल्यूशन या अच्छी क्वालिटी की प्रिंटिंग के लिए किया जाता है। तो जैसा कि आपने देखा होगा किसी शॉप में या किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट के बाहर जो बड़ा सा होर्डिंग लगा होता है जिसमें बड़े से ग्राफिक पर बड़े से शॉप का नाम लिखा होता है और अलग-अलग वर्ड आर्ट उसमें लिखे होते हैं, तो इसके लिए जो है वह प्लॉटर का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट हम देखते हैं टाइप्स ऑफ प्लॉटर। तो प्लॉटर को कई भागों में वर्गीकृत किया गया है, जिसमें मुख्य रूप से हैं ड्रम प्लॉटर या ड्रम पेन प्लॉटर, और दूसरा है फ्लैट बेड प्लॉटर। तो सबसे पहले देखते हैं ड्रम पेन प्लॉटर या ड्रम प्लॉटर। तो ड्रम पेन प्लॉटर में इमेज को बनाने के लिए पेन का प्रयोग किया जाता है और यह पेन अलग अलग रंगों की होती है, जिसके कारण यह कलरफुल यानी कि रंगीन प्रिंटिंग करता है। तो रंगीन प्रिंटिंग करने के लिए ड्रम प्लॉटर में अलग अलग पेन्स का यूज किया जाता है। अगला देखते हैं फ्लैट बेड प्लॉटर। तो फ्लैट बेड प्लॉटर एक ऐसा प्लॉटर है जो कागज पर प्रिंट करने के लिए सपाट सतह यानी कि फ्लैट सरफेस का यूज करते हैं। फ्लैट बेड प्लॉटर की सतह जो होती है वह सपाट होती है, तो कुछ इस प्रकार इसमें फ्लैट सरफेस का यूज किया जाता है। इस प्लॉटर में पेन कई आकार एवं कई रंगों में उपलब्ध होती हैं। यह कागज की छपाई के अलावा प्लास्टिक, कार्डबोर्ड आदि चीजों पर भी प्रिंट कर सकते हैं।
नेक्स्ट आउटपुट डिवाइस है प्रिंटर। तो अब हम प्रिंटर के विषय में अध्ययन करेंगे कि प्रिंटर क्या होता है। तो प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस है जिसका प्रयोग कंप्यूटर से प्राप्त आंकड़ों और सूचना को किसी कागज पर प्रिंट करने के लिए करते हैं। अर्थात जो प्रिंटर है वह कंप्यूटर हार्डवेयर के अंतर्गत आने वाली एक आउटपुट डिवाइस है जिसका उपयोग कंप्यूटर में संग्रहित या कंप्यूटर में स्टोर की गई किसी भी सूचना या किसी भी प्रकार के डेटा को कागज पर प्रिंट करने के लिए किया जाता है। अर्थात कंप्यूटर में संग्रहित या स्टोर की गई किसी इमेज या किसी डॉक्यूमेंट या किसी टेक्स्ट को कागज पर प्रिंट करने के लिए प्रिंटर का उपयोग किया जाता है। प्रिंटर को कुछ इस प्रकार परिभाषित किया जा सकता है कि जो प्रिंटर वह उपकरण है या वह इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो कंप्यूटर में सॉफ्ट कॉपी को हार्ड कॉपी में बदलने का कार्य करता है। अर्थात जो सॉफ्ट कॉपी होती है उसे हार्ड कॉपी में बदलने का कार्य प्रिंटर के माध्यम से किया जाता है। तो प्रिंटर होता है वह कंप्यूटर से कनेक्टेड रहता है, यानी कि कंप्यूटर से जुड़ा हुआ रहता है। इसके माध्यम से कागज पर प्रिंट किया जाता है और जो आउटपुट के रूप में जो कागज पर प्रिंट होता है वह प्रति जो है वह हार्ड कॉपी कहलाती है। तो सॉफ्ट कॉपी और हार्ड कॉपी को समझ लेते हैं कि यह क्या होती है। तो सबसे पहले देखते हैं सॉफ्ट कॉपी के बारे में। तो सॉफ्ट कॉपी जो है वह किसी कंप्यूटर में स्टोर की गई हुई या संग्रहित की गई कोई इमेज हो सकती है या कोई डॉक्यूमेंट या टेक्स्ट हो सकता है जिसे हम टच नहीं कर सकते हैं, बल्कि किसी सॉफ्टवेयर डिवाइस के माध्यम से हम उन्हें देख सकते हैं लेकिन टच नहीं कर सकते हैं। इन्हीं इमेज या डॉक्यूमेंट या टेक्स्ट को अगर हम कागज़ पर प्रिंट करते हैं तो उन्हें ही हार्ड कॉपी कहा जाता है। तो आपको सॉफ्ट कॉपी और हार्ड कॉपी समझ में आया होगा। जो सॉफ्ट कॉपी होती है वह कंप्यूटर में स्टोर की गई कोई इमेज या कोई डॉक्यूमेंट तथा कोई टेक्स्ट होता है जिन्हें हम टच नहीं कर सकते हैं, बल्कि हम उन्हें किसी सॉफ्टवेयर डिवाइस के माध्यम से हम उन्हें देख सकते हैं। और अगर हार्ड कॉपी की बात करें तो हार्ड कॉपी जो है वह जो स्टोर की गई इमेज होगी या डॉक्यूमेंट या टेक्स्ट हो गया, उन्हें जब हम कागज़ पर प्रिंट करते हैं उन्हें हार्ड कॉपी कहा जाता है। तो प्रिंटर जो है वो एक आउटपुट डिवाइस है जिसका प्रयोग कंप्यूटर से आंकड़े तथा सूचना को किसी कागज़ पर प्रिंट करने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है कंप्यूटर की आउटपुट गुणवत्ता को डीपीआई अर्थात डॉट पर इंच में मापा जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, डॉट पर इंच के माध्यम से कंप्यूटर की आउटपुट गुणवत्ता को मापा जा सकता है।
आगे हम देखते हैं टाइप्स ऑफ प्रिंटर। तो टाइप्स ऑफ प्रिंटर पर देखते हैं कि प्रिंटर को उनके आकार, उनकी गुणवत्ता, बनावट, स्पीड के आधार पर विभाजित किया गया है। तो जो प्रमुख रूप से विभाजित किया गया है उनके अंतर्गत है इम्पैक्ट प्रिंटर और नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर। तो प्रिंटर को दो भागों में डिवाइड किया गया है, जिसमें है इम्पैक्ट प्रिंटर और नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर। तो इम्पैक्ट प्रिंटर ऐसे प्रिंटर होते हैं जो बहुत ज़्यादा नॉइज प्रोड्यूस करते हैं, उन्हें हम कहते हैं इम्पैक्ट प्रिंटर। दूसरा आता है नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर। तो नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर ऐसे प्रिंटर होते हैं जो बहुत कम नॉइज या बहुत कम आवाज़ प्रोड्यूस करते हैं, उन्हें नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर कहा जाता है। इम्पैक्ट प्रिंटर के अंतर्गत दो टाइप्स के प्रिंटर आते हैं, जिसमें सबसे पहले है कैरेक्टर प्रिंटर्स और दूसरा आता है लाइन प्रिंटर्स। तो कैरेक्टर प्रिंटर्स ऐसे प्रिंटर होते हैं जो एक बार में केवल एक अक्षर या एक कैरेक्टर को प्रिंट करने का कार्य करते हैं, जबकि लाइन प्रिंटर ऐसे प्रिंटर होते हैं जो एक बार में एक पंक्ति या एक लाइन को प्रिंट करने का कार्य करते हैं, उन्हें लाइन प्रिंटर कहा जाता है। कैरेक्टर प्रिंटर्स के अंतर्गत आते हैं डॉट मैट्रिक प्रिंटर्स और डेजी व्हील प्रिंटर्स, जबकि लाइन प्रिंटर के अंतर्गत आते हैं ड्रम प्रिंटर्स, चेन प्रिंटर्स और इसके अलावा बैंड प्रिंटर्स जो हैं वह लाइन प्रिंटर्स के एग्जाम्पल हैं, ये आपको ध्यान रखना है। दूसरा आता है नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर। तो नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर्स के अंतर्गत आते हैं इंकजेट प्रिंटर्स, लेजर प्रिंटर्स और थर्मल प्रिंटर्स जो हैं वह नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर्स के एग्जाम्पल हैं। तो आपको यह जो डायग्राम है वह अच्छे से याद करना है। किसी भी प्रकार का प्रश्न पूछा जा सकता है कि इम्पैक्ट प्रिंटर को कितने भागों में बांटा गया है, तो दो भागों में बांटा गया है, कैरेक्टर प्रिंटर्स और लाइन प्रिंटर्स। पूछा जा सकता है कि ड्रम प्रिंटर जो है वह किसके अंतर्गत शामिल है, तो इम्पैक्ट प्रिंटर, इम्पैक्ट प्रिंटर के अंतर्गत भी लाइन प्रिंटर के अंतर्गत ड्रम प्रिंटर शामिल है। इसके अलावा पूछा जा सकता है कि लेजर प्रिंटर किस प्रिंटर का एग्जाम्पल है, तो आपको ध्यान रखना है नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर का उदाहरण है। तो आपको किसी भी प्रकार से प्रश्न पूछा जा सकता है, तो आपको यह डायग्राम अच्छे से ध्यान रखना है। तो सबसे पहले हम देखते हैं इम्पैक्ट प्रिंटर। तो इम्पैक्ट प्रिंटर जो होते हैं वह बहुत ज़्यादा इम्पैक्टफुल होते हैं। इम्पैक्ट प्रिंटर ऐसे प्रिंटर होते हैं जो बहुत ज़्यादा नॉइज प्रोड्यूस करते हैं, अर्थात बहुत ज़्यादा साउंड या आवाज़ को प्रोड्यूस करते हैं। ऐसे प्रिंटर इम्पैक्ट प्रिंटर कहलाते हैं। तो इम्पैक्ट प्रिंटर के लिए कुछ ना कुछ स्ट्रॉन्ग इम्पैक्ट होना आवश्यक है, क्योंकि तभी ये प्रिंट का कार्य करते हैं। इनमें जो है वह रिबन और पेपर पर इस टाइप से टेक्स्ट प्रिंट होता है, अर्थात प्रिंटिंग के लिए इसमें इंक रिबन का प्रयोग किया जाता है और इंक रिबन के माध्यम से ही इसमें प्रिंट का कार्य होता है। यह जो है वह पुराने टाइपराइटर के समान ही कार्य करते हैं। तो जो पुराने टाइपराइटर होते हैं ये उन्हीं की तरह कार्य करते हैं। जो वर्तमान में जो नॉर्मल प्रिंटर होते हैं उनके कंपैरिजन में यह बहुत ज़्यादा
नॉइस प्रोड्यूस करते हैं, इन्हीं इसीलिए इन्हें जो है इम्पैक्ट प्रिंटर कहते हैं। जबकि जो नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर होते हैं वह ऐसे प्रिंटर होते हैं जिनमें इंक रिबन का प्रयोग किए बिना ही किसी वर्ण या किसी अक्षर को प्रिंट करने का कार्य किया जाता है। ये एक बार में ही पूरा पेज को प्रिंट करते हैं, इसीलिए इन्हें पेज प्रिंटर भी कहा जाता है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पेज प्रिंटर किसे कहा जाता है? तो नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर को पेज प्रिंटर भी कहा जाता है, क्योंकि यह एक ही बार में पूरा एक पेज को प्रिंट कर देते हैं। इनमें thermal chemical, electrostatic laser beam या इंकजेट का उपयोग किया जाता है। आगे हम देखते हैं इम्पैक्ट प्रिंटर के अंतर्गत कैरेक्टर प्रिंटर को। तो कैरेक्टर प्रिंटर इसे सीरियल प्रिंटर भी कहा जाता है। यह एक बार में एक ही कैरेक्टर या एक ही वर्ण को प्रिंट करता है। इसकी गति बहुत ही धीमी होती है। आगे हम देखते हैं डॉट मैट्रिक प्रिंटर्स। तो डॉट मैट्रिक प्रिंटर जो है वह इम्पैक्ट प्रिंटर का एग्जाम्पल है। तो इम्पैक्ट प्रिंटर में हमने देखा कि यह दो प्रकार के होते हैं, कैरेक्टर प्रिंटर्स और दूसरा आता है लाइन प्रिंटर। तो कैरेक्टर प्रिंटर के अंतर्गत दो टाइप्स हमने देखे थे, डॉट मैट्रिक प्रिंटर्स और दूसरा डेजी व्हील प्रिंटर। तो सबसे पहले देखते हैं डॉट मैट्रिक प्रिंटर जो है वह इम्पैक्ट प्रिंटर का एग्जाम्पल है। तो एक समय में यह एक अक्षर प्रिंट करता है। इसमें छोटे-छोटे पिनों की एक पंक्ति होती है। तो जैसा कि इस चित्र में दिखाई दे रहा है कि इसमें छोटी-छोटी पिन लगी होती हैं एक पंक्ति में, जो एक रिबन से टकराती हैं और जैसे ही ये पिन रिबन से टकराते हैं कागज पर मैट्रिक्स के आकार के पॉइंट्स का समूह बन जाता है और जिसके परिणाम स्वरूप कागज पर प्रिंट होता है। तो प्रिंटिंग का कार्य जो है वह इन पिन्स के माध्यम से किया जाता है। इन पिन्स में अलग-अलग कलर की पिन लगाई जाती है जिससे इसमें कलर भी प्रिंट हो सकता है। तो यहाँ पर यही मेंशन है कि ये प्रिंटर कलर भी प्रिंट कर सकते हैं, अर्थात जो कलरफुल प्रिंट हैं उन्हें भी यह प्रिंट कर सकते हैं डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर्स। इनमें लिक्विड इंक का प्रयोग किया जाता है। तो इनमें जो है यानी कि डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर है उनमें लिक्विड इंक का प्रयोग किया जाता है। आगे जब हम नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर के अंतर्गत इंकजेट प्रिंटर को पढ़ेंगे तब हम देखेंगे कि इनमें जो है वह ड्राई इंक का प्रयोग किया जाता है। तो आपको ध्यान रखना है लिक्विड इंक का प्रयोग जो है वह डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर के अंतर्गत किया जाता है, जबकि इंकजेट प्रिंटर के अंतर्गत ड्राई इंक का प्रयोग किया जाता है। तो कुछ इस प्रकार के होते हैं डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर, जिनमें छोटे-छोटे पिन्स एक पंक्ति में लगे होते हैं। जब ये रिबन से टकराती हैं तो कागज पर मैट्रिक्स के आकार के पॉइंट्स बन जाते हैं और इन्हीं पॉइंट्स के परिणाम स्वरूप कागज पर प्रिंट होता है और ये कलरफुल प्रिंटिंग भी कर सकते हैं। तो जो रेल टिकट में आपने देखा होगा रेल टिकट, तो उसमें जो है वह जो छपाई का कार्य होता है वह डॉट मैट्रिक प्रिंटर्स के माध्यम से ही किया जाता है। नेक्स्ट हम देखते हैं डेजी व्हील प्रिंटर। तो डेजी व्हील प्रिंटर जो है वह इम्पैक्ट प्रिंटर का एग्जाम्पल है। यह भी एक बार में एक करेक्टर को ही प्रिंट करता है। ये प्रिंटर इमेज ग्राफिक्स को प्रिंट नहीं करते हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि कौन से प्रिंटर ऐसे हैं जो इमेज और ग्राफिक्स को प्रिंट करने का कार्य नहीं करते हैं। तो डेजी व्हील प्रिंटर जो है वह प्रिंट करने का कार्य नहीं करते हैं किसी इमेज और किसी ग्राफिक को, यह आपको ध्यान रखना है। कुछ इस प्रकार के होते हैं डेजी व्हील प्रिंटर्स।
नेक्स्ट हम देखते हैं लाइन प्रिंटर्स। तो इम्पैक्ट प्रिंटर के अंतर्गत जो दूसरा टाइप था वो था लाइन प्रिंटर। तो लाइन प्रिंटर को बार प्रिंटर के नाम से भी जाना जाता है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि बार प्रिंटर किस प्रिंटर को कहा जाता है, तो लाइन प्रिंटर को बार प्रिंटर भी कहा जाता है। यह एक प्रकार का इम्पैक्ट प्रिंटर है जो बहुत तेज गति से कार्य करता है। यह प्रिंटर एक समय में कागज की पूरी लाइन को प्रिंट कर सकता है, अर्थात एक बार में यह कागज की पूरी लाइन को प्रिंट कर सकता है, इसीलिए इन्हें लाइन प्रिंटर कहा जाता है। इनकी गति एलपीएम यानी लाइंस प्रति मिनट या लाइन पर मिनट में मापा जाता है। आगे हम देखते हैं लाइन प्रिंटर के अंतर्गत आने वाला ड्रम प्रिंटर। तो ड्रम प्रिंटर जो है वह प्रिंटिंग के लिए इसमें कार्बन रिबन का प्रयोग किया जाता है। तो कार्बन रिबन का प्रयोग किसमें किया जाता है, तो ड्रम प्रिंटर में कार्बन रिबन का प्रयोग प्रिंटिंग के लिए किया जाता है। ये भी कलर प्रिंट कर सकते हैं, अर्थात कलरफुल प्रिंटिंग के लिए ड्रम प्रिंटर का यूज किया जा सकता है। नेक्स्ट देखते हैं तो कुछ इस प्रकार के होते हैं ड्रम प्रिंटर। तो ड्रम प्रिंटर में जो होता है वह सिलेंड्रिकल ड्रम लगा होता है और जब यह ड्रम रोटेट होता है तो उसी के माध्यम से प्रिंट का कार्य किया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं चेन प्रिंटर। तो इनमें प्रिंट करने के लिए वर्णों वाली एक चेन का उपयोग किया जाता है। तो इस प्रकार की चेन का उपयोग किया जाता है। ये बहुत शोर करने वाले प्रिंटर हैं, अर्थात ये बहुत ज्यादा नॉइज प्रोड्यूस करते हैं। इनकी गति का मापन लाइन पर मिनट में किया जाता है, अर्थात जो लाइन प्रिंटर होते हैं उनकी गति का मापन एलपीएम यानी लाइन पर मिनट में किया जाता है। नेक्स्ट हम देखते हैं बैंड प्रिंटर। तो जो बैंड प्रिंटर होते हैं वह लाइन प्रिंटर का एग्जाम्पल है। तो जैसा कि हमने लाइन प्रिंटर में देखा था कि यह तीन प्रकार के होते हैं, ड्रम प्रिंटर, चेन प्रिंटर और बैंड प्रिंटर। तो यह क्या है, वह लाइन प्रिंटर का एग्जाम्पल है। इस प्रिंटर से भी एक बार में पूरी पंक्ति प्रिंट होती है, तो इसमें भी लाइन प्रिंट होती है। तो कुछ इस प्रकार के होते हैं बैंड प्रिंटर। तो यहाँ पर जो है वह मैग्नेटिक लगा होता है, यानी कि चुंबक लगा होता है, और यहाँ पर जो है वह पेपर को डाला जाता है और एक एक करके फिर प्रिंट किया जाता है। नेक्स्ट हम देखते हैं नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर। तो हमने इम्पैक्ट प्रिंटर के बारे में अध्ययन कर लिया है, अब हम देखते हैं नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर। तो जो नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर होते हैं उन्हें पेज प्रिंटर्स भी कहा जाता है। तो पेज प्रिंटर किन्हें कहा जाता है, तो नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर को अन्य पेज प्रिंटर्स के नाम से भी जाना जाता है। तो नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर जो होते हैं वह इम्पैक्ट प्रिंटर के बिल्कुल विपरीत कार्य करते हैं। इम्पैक्ट प्रिंटर के अंतर्गत इंक रिबन का प्रयोग किया जाता है प्रिंटिंग के लिए, जबकि नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर के अंतर्गत इंक रिबन का प्रयोग नहीं किया जाता है, बल्कि इनमें इलेक्ट्रॉनिक टेक्निक के माध्यम से प्रिंट करने का कार्य किया जाता है। तो जो नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर होते हैं वह बहुत कम नॉइज प्रोड्यूस करते हैं, अर्थात ना के बराबर नॉइज प्रोड्यूस करते हैं। इसीलिए वर्तमान में जो बहुत ज़्यादा यूज किए जाने वाले प्रिंटर्स हैं उनमें नॉन प्रिंटर्स आते हैं, जिसमें जो बहुत ज़्यादा प्रयोग किया जाता है उसमें है लेजर प्रिंटर। तो इंकजेट प्रिंटर्स में जो है वह ड्राई इंक का प्रयोग किया जाता है, अर्थात जो इंकजेट प्रिंटर होते हैं उनमें प्रिंट करने के लिए महीन नोजल से जल्दी सूखने वाली विशेष स्याही की धारा छोटी-छोटी बूंदों के रूप में पेपर पर छोड़ी जाती है और इसमें लगी चुंबकीय प्लेटें उन बूंदों को प्रिंट आदेश के अनुरूप पेपर पर निर्देशित करती हैं, जिससे अक्षर या आकृतियां पेपर पर प्रिंट हो जाती हैं। अगला पॉइंट देखते हैं, इनका प्रयोग कलर प्रिंटिंग के लिए भी किया जाता है, अर्थात जो इंकजेट प्रिंटर होता है इनका प्रयोग कलरफुल प्रिंटिंग के लिए भी किया जाता है। और जो इंक होती है वह कॉटरेज में संग्रहित होती है। सभी मुख्य रंगों के लिए अलग-अलग कॉटरेज बनी होती हैं। तो आपको ध्यान रखना है कि इंकजेट प्रिंटर जो है वह कलर प्रिंटिंग के लिए भी प्रयोग किया जाता है और इंक जो होती है वह कॉटरेज में संग्रहित होती है। तो कलर प्रिंटिंग के लिए सी वाई एम के मॉडल का प्रयोग किया जाता है। तो आपने प्राथमिक रंगों के बारे में देखा होगा कि प्राथमिक रंग जो होते हैं वह आर जी बी होते हैं, अर्थात आर का मतलब होता है रेड, ग्रीन और ब्लू। इसके अलावा जो प्राथमिक कलर हैं वह सी वाई एम के, अर्थात सी का मतलब है शियान, येलो, मैजेंटा और जो की कलर होते हैं इनसे मिलकर जो है वह दुनिया के सारे रंग बनाए जा सकते हैं। इन्हें एक निश्चित अनुपात में मिलाकर यानी कि एक निश्चित अनुपात में मिक्स करके बना सकते हैं। तो कलर प्रिंटिंग के लिए सी वाई एम के मॉडल का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट हम देखते हैं इनकी गति का मापन पीपीएम यानी कि पेज प्रति मिनट यानी कि पेज पर मिनट में की जाती है, अर्थात इंकजेट प्रिंटर का मापन जो है वह पेज पर मिनट में किया जाता है, यह आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट हम देखते हैं लेजर प्रिंटर। तो लेजर प्रिंटर में प्रिंट करने के लिए जिन पॉइंट्स की जरूरत होती है उन्हें लेजर तकनीक के माध्यम से बनाया जाता है। जब प्रिंटर में प्रिंट का आदेश दिया जाता है तो ड्रम पर लेजर बीम विद्युत आवेशों को नियंत्रित कर टेक्स्ट और आकृतियां बनाती हैं। नेक्स्ट आता है इंकजेट प्रिंटर की तुलना में काफी तीव्र गति से कार्य करते हैं, अर्थात जो लेजर प्रिंटर होते हैं वह इंकजेट प्रिंटर की तुलना में बहुत स्पीड से कार्य करते हैं, इसीलिए वर्तमान में यह सर्वाधिक लोकप्रिय हैं क्योंकि यह हाई क्वालिटी करेक्टर्स और ग्राफिक्स अपेक्षाकृत बहुत तेजी से प्रिंट करने में सक्षम है, तो इसीलिए वर्तमान में इनका बहुत ज़्यादा प्रयोग किया जाता है। तो इन प्रिंटर्स का मापन जो है वह पीपीएम यानी कि पेज पर मिनट के अंतर्गत किया जाता है। आगे हम देखते हैं थर्मल प्रिंटर। तो इसका प्रयोग वैक्स आधारित रिबन के जरिए अक्षर को प्रिंट करने के लिए किया जाता है और इस प्रिंटर से किया गया प्रिंट बहुत देर तक नहीं रहता है। थर्मल प्रिंटर का यूज एटीएम तथा अन्य रसीद बनाने के लिए किया जाता है। तो जैसा कि आपने देखा होगा एटीएम की रिसिप्ट और देखा होगा बिजली का बिल, तो उनमें जो प्रिंट करने का कार्य होता है वह थर्मल प्रिंटर के माध्यम से ही किया जाता है। आगे देखते हैं, आगे है आउटपुट डिवाइस प्रोजेक्टर। अब हम आउटपुट डिवाइस प्रोजेक्टर के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को देख लेते हैं कि प्रोजेक्टर क्या होता है। तो एक ऐसा उपकरण जो इमेज को किसी सतह पर प्रक्षेपित करता है वह प्रक्षेपक या प्रोजेक्टर कहलाता है। तो प्रोजेक्टर को हिंदी में प्रक्षेपक कहा जाता है।
इसके माध्यम से किसी इमेज और किसी वीडियो को पर्दे पर या किसी सतह पर दिखाया जाता है। तो प्रोजेक्टर जो है वह कंप्यूटर हार्डवेयर के अंतर्गत आने वाला एक आउटपुट डिवाइस है जो बड़े स्क्रीन पर आउटपुट देने का कार्य करता है, इसीलिए इसे आउटपुट डिवाइस कहा जाता है। इसके माध्यम से किसी इमेज या किसी वीडियो को बड़ी सतह पर जैसे दीवार पर या पर्दे पर दिखाया जा सकता है। इसकी खास बात यह होती है कि इसमें छोटी सी छोटी इमेज को भी बड़ा करके दिखाया जाता है, पर इसके लिए कोई खास स्क्रीन की आवश्यकता नहीं होती है क्योंकि यह इमेज को सामान्य दीवार या पर्दे पर दिखा सकता है। इसका उपयोग जो है मीटिंग एवं प्रेजेंटेशन में स्टडी पर्पज से और सिनेमा हॉल में मूवीज को देखने के लिए किया जाता है। अब हम देखते हैं आउटपुट डिवाइस स्पीकर के बारे में। स्पीकर एक आउटपुट डिवाइस है। इसका उपयोग कंप्यूटर से कनेक्ट करके ध्वनि को सुनने के लिए किया जाता है, अर्थात साउंड को सुनने के लिए किया जाता है। इसका उद्देश्य है कि यह यूजर यानी उपयोगकर्ता के लिए ऑडियो आउटपुट प्रदान करना। तो स्पीकर जो है वह कंप्यूटर हार्डवेयर के अंतर्गत आने वाला एक आउटपुट डिवाइस है। इसका उपयोग जो है कंप्यूटर से कनेक्ट करके साउंड को सुनने के लिए किया जाता है। इसका उद्देश्य यानी स्पीकर का पर्पस होता है वह यूजर को ऑडियो आउटपुट देना। तो ऑडियो आउटपुट देने का कार्य स्पीकर के माध्यम से किया जाता है। तो इस प्रकार स्पीकर लगे होते हैं जिसके माध्यम से यूजर को ऑडियो आउटपुट प्रदान होता है। तो ये थी आज की वीडियो जिसके अंतर्गत हमने महत्वपूर्ण आउटपुट डिवाइसेस के विषय में अध्ययन किया, जिसमें हमने मॉनिटर, प्रिंटर, प्लॉटर, स्पीकर और प्रोजेक्टर के विषय में महत्वपूर्ण तथ्यों को अध्ययन किया। उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और अपना अमूल्य कमेंट भी जरूर कीजिएगा। इसी के साथ आज की क्लास ओवर होती है। Thanks for watching.